हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियोज देखने के लिए नमस्कार दोस्तो जरहट के हिंदी माप सभी के एक बार फिर से इस वाकत है दोस्तो यदि आप इस छोटे से एक आसान से उपाय को कर लेंगे तो इससे आपकी चट मंगनी पट बया होने के योगे बन जाएंगे यदि तमाम कोशिशों के बाबसूद साधी की बात नहीं बन पा रही और उसमें लगतार बादाएं आ रही हैं तो आप जोटिस की आसान उपायों को करके इस समस्या को दूर कर सकते हैं वैदिक जोटिस में बताए गए सनातनी उपायों को करने से विवा के मारग में आ रही बादाएं दूर हो जाती हैं और विवा जल्द संपन हो जाता है विवा में आ रही बादाएं को दूर करने के लिए सौंवार या गुरुवार के दिए अनार की कलम से बेल के पत्ते पर ओम नमश्वाय लिकत सिविलिंग पर अर्पित करें साथ ही साथ एक माला ओम नमश्वाय मंत्र का जब करें भक्ती भाव से 21 सौंवार या गुरुवार को इस उपायों को करने पर विवाह के योग बन जाते हैं यदि आपकी साधी की उम्र हो गई है और तमाम कोशिशों के बावजूद बात नहीं बान पा रही है तो सीगर विवाह के लिए परते ने इसनान दियाने के पश्चा पारवती चालिस अका पाट करें साथ ही साथ प्रते एक स्वामवार के दिन भगवान सिव को दूद से अभी सेख करें यदि किसी व्यक्ति की तमाम कोशिशों की एक अच्छी जीवन संगने की तलास खत्म हो पा रही है तो इस मंत्र का जाप करें इस मंत्र के नियमित जब से विभा में आने वाली बाधाने दूर हो जाती है और सुयोग जीवन संगने का सपना पूरा होता है दोस्तों हम इस मंत्रों के अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिख देंगे आप वहां से उतार सकते है सीग्र विभा के लिए गुरु वार के दिन विफरत रखें और पीले रंग का वस्तेधारन करें केले के पेड़ की जड़ को ब्रस्पती वार के दिन पीले कपड़े में लपेट कर बाजू में बांदे लें सीग्र विभा की बात चलने लगेगी यदि विवाह में जादा बादाएं आ रही हो तो भगवान सिरी गड़ेंट्स को पीले रंग के मिठाई का भोग लगाए और प्रते गुरुवार को नहाने के पाने में एक चुटकी हल्दी डाल कर इसनान करना चाहिए यदि आप इने में से कोई भी उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से आपके विवाह के योग भन जाएंगे और विवाह की बात चल पड़ेगी तो हमें उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको काफी पसंद आई हो यदि आज की वीडियो आपको पसंद आया तो आप इसको अदेख सद एक लाइक और शेयर करना ना भूले और इसे प्रकार की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद